हेलो एवरीवन, कैसे हैं सारे बच्चे? आई होप बेटा सब बढ़िया, सारे के सारे बच्चे एकदम बढ़िया हैं एंड सारे अच्छे से सभी क्लासेस को फॉलो कर रहे हैं। बेटा आज हम एक और आगे बढ़ रहे हैं हमारा lecture. If you remember last class में बेटा हमने बायोगैस प्लांट किया था, हमने सीवेज ट्रीटमेंट किया है एंड ये दोनों क्वेश्चन तुम्हारे बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनने वाले हैं, ठीक है। उसके अलावा बेटा MICROBES में एक BIOCONTROL AGENTS हैं जो आज हम पढ़ेंगे। Now remember this is also very very important बेटा। अगर आपको याद हो तो मैंने सीबीएसई का सैंपल पेपर तुम लोग को करवाया था और उस सैंपल पेपर में बेटा वो क्वेश्चन आया हुआ था, याद आया बेटा? याद करो वो क्वेश्चन तुम्हारा आया था, तो that is very very important. तो आज हम वो वाले क्वेश्चंस को, उन चीजों को समझने वाले हैं। तो उस टाइम पे अगर आपको वो चीज समझ नहीं आई है तो अभी आ जाएगी, ठीक है। चलो उससे पहले बेटा मैं आपको जल्दी से यहाँ पे बता देती हूँ कि हुआ क्या है। ट्वेल्थ क्लास का एक नया कोर्स स्टार्ट हुआ है बेटा English medium वाले बच्चों के लिए, which is purely purely based on CBSE। बिल्कुल बेटा सीबीएसई को फोकस करता हुआ ये कोर्स है। नाइनटीन्थ से, यानी कि इसी हफ्ते से बेटा शुरू हो चुका है। आपकी क्लासेस लग चुकी हैं ऑलरेडी बेटा, तुम्हारी तीन क्लासेस लग चुकी हैं। तो जल्दी जल्दी कहाँ रह गए, जल्दी से बेटा आ जाओ। लाइक you know आपको बाकी कोर्सेज भी बेटा स्टार्ट हुए हैं। ये कोर्स काफी स्पेशल है, इसमें बेटा आपको NCERT previous years question, daily practice के लिए होमवर्क, आपको नोट्स भी बेटा प्रोवाइड करने की कोशिश, सीबीएसई का बिल्कुल फोकस्ड तैयारी। तो बेटा ये सारी चीजें आपको प्रोवाइड करी जाएँगी, ठीक है। उसके अलावा बेटा अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, any information, any any information regarding the course, तो बेटा आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं एंड डेफिनेटली आपको हेल्प किया जाएगा, ठीक है। ऑल राइट, अभी बेटा हम आगे बढ़ते हैं। तो पिछली क्लास में जो मैंने आपको बायोगैस पढ़ाया था, जो बच्चे लास्ट क्लास में नहीं थे बेटा आप इसको रिवाइज कर लेंगे, और जो बच्चे थे और जो नहीं भी थे दोनों ही ट्राई टू अटेम्प्ट क्वेश्चंस, या बेटा जो पहला सीवेज में से भी मैंने आपको क्वेश्चंस दिए हैं सीवेज ट्रीटमेंट से, देखते हैं कितने बच्चों ने सही से आंसर किया है। The first question is on the screen बेटा, चलो देखो क्या बोल रहा है। BOD in polluted water and dash in potable water. बेटा BOD is biochemical oxygen demand, ये आपका पॉल्यूटेड और नॉर्मल पोटेड पोर्टेबल वाटर में बेटा कितना होगा, कैसा होगा?
बताएं बेटा। BOD is how much less or more in these two things? Next बेटा, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड ये जो होती है इन अ रिवर वाटर बेटा कैसी होती है? रिवर वाटर में कैसी होगी? क्या कंडीशन यहाँ पे सूटेबल होगी? Look at the options very nicely, ध्यान से पढ़ेंगे बेटा, ठीक है। उसके बाद बेटा in sewage treatment bacterial flocs, flocs बेटा are allowed to sediment in a setting tank या फिर settling tank. This sediment is known as what? इसको क्या बोलते हैं बेटा? कम ऑन बेटा, नीट की क्लासेस चल रही हैं यार, कहाँ हो? ओके ओके, ये वाला क्वेश्चन देख लो। Methanogens growing anaerobically on cellulosic material बेटा मिथेनोजेनिक जो मिथेनोजेंस होते हैं सेल्यूलोजिक मटेरियल में क्या प्रोड्यूस करते हैं? एंड प्लीज पे अटेंशन बेटा, आपकी डेली 11 AM को क्लासेस होती हैं ट्वेल्थ की यार, और 10 AM को बेटा आपकी नीट चलता है। तो अभी क्लासेस के टाइम टेबल के रिगार्डिंग भी बेटा कुछ डिस्कस कर लेते हैं। जल्दी से इसका आंसर करेंगे सारे क्वेश्चंस का। चलो क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन बेटा बोल रहा था बीओडी, तो BOD is biochemical oxygen demand. आपको बेटा क्या पता था, मैंने आपको क्या बताया था, जितना ज्यादा ऑर्गेनिक मैटर होगा उतना बेटा एरोबिक बैक्टीरिया उसको खाएगा, उसको तोड़ेगा। अब एरोबिक बैक्टीरिया का मतलब ही ऐसा बैक्टीरिया जो कि ऑक्सीजन को यूज करता है, तो बेटा ऑक्सीजन की डिमांड ज्यादा होगी। अब अगर ऑक्सीजन की डिमांड ज्यादा होगी तो यहाँ पे यही तो पूछा है, BOD is dash in polluted water, तो पॉल्यूटेड वाटर में ज्यादा चीजें होती हैं तो क्या होगी, मोर होगी। बाकी तो गलत ही लग रहे हैं ऑप्शन, और उसमें बेटा लेस होगी तो option A is the right answer, सबके सही है। अगला बेटा अब रिवर वाटर से रिलेटेड पूछा है, यहाँ पे जरा देख लें। It has no relationship with the concentration of oxygen in the water. No बेटा, एब्सोल्युटली रॉन्ग स्टेटमेंट। देखो आपकी डिमांड बढ़ती ही इसलिए है ऑक्सीजन की क्योंकि वाटर वाटर में डिजोल्व फॉर्म में ऑक्सीजन है टेरेस्ट्रियल से कम होती है तो ज्यादा से ज्यादा वो यूज कर लेते हैं और बेटा एक्वेटिक लाइफ के लिए कम हो जाती है ऑक्सीजन। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, gives a measure of salmonella. What is this बेटा, दिस इज रॉन्ग। सैल्मोनेला यहाँ पे ये कहाँ से आ गया, टाइफाइड वाला, हाँ हो सकते हैं उसमें वो बैक्टीरिया, बट बेटा इसका मेजर नहीं दे रहा है particularly. Then increases when sewage get mixed, absolutely right बेटा, ऑक्सीजन की जो डिमांड है वो ज्यादा हो जाएगी अगर सीवेज रिवर वाटर में मिक्स कर दिया जाए। उसके बाद बेटा remain unchange, this is wrong, तो आंसर होगा ऑप्शन थ्री। ठीक है, वेरी नाइस। चलो बेटा अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे पूछ रहा है कि जो सीवेज ट्रीटमेंट होता है उसमें बैक्टीरियल फ्लॉक्स की बात कर रहा है। तो बेटा याद करो, याद करो, बैक्टीरियल फ्लॉक्स में तुम्हारे बैक्टीरिया था, फंजाई था, उसका एक मैश बना करके डाल दिया जाता था, वो बेटा सारी चीजों को फिर डाइजेस्ट कर रहा है, तोड़ रहा है, उसके बाद वो नीचे सेटल होने के लिए रख रहे हैं सेटलिंग टैंक में बेटा, उसको एक्टिवेटेड स्लज बोलते हैं और इसी को इनोक्यूलम की तरह भी बेटा यूज करते हैं। रिमेम्बर, यस, एब्सोल्युटली राइट। और लास्ट क्वेश्चन था पिछली क्लास से रिलेटेड कि बेटा मीथेनोजेनिक बैक्टीरिया कैसी गैसेस रिलीज करते हैं, तो I told you hydrogen, carbon dioxide और मीथेन बेटा तीनों गैसेस होती हैं। Option D is the right answer. Now moving ahead, आगे पढ़ेंगे, बट बेटा उससे पहले जरा मेरी बात सुनो। Um, daily classes like you know 10 AM को बेटा नीट की क्लासेस होती हैं। जैसे आज हमने ऑल्टरेशन ऑफ लाइफ साइकिल पढ़ा था, तो अगर आपको कोई भी टॉपिक पढ़ना हो तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं, हम उस टॉपिक, टॉपिक को पिक करेंगे। दूसरी चीज बेटा 11 एम आपको ये वाली क्लास होती है। नाउ अभी क्या हो रहा है, बहुत सारे बच्चों के स्कूल खुल रहे हैं, तो बेटा आपको थोड़ी सी हेल्प करनी है doubtnut वालों की। क्या हेल्प करनी है बेटा, ऐप में जाकर के आपको पोल अटेंड करिए और मुझको यहाँ पे कोई चीजें बताइए जो मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ, ताकि हम उसके अकॉर्डिंग क्लासेस बेटा शेड्यूल करें। तो प्लीज लेट मी नो, क्या सभी बच्चों के या कितने बच्चों के बेटा स्कूल खुल चुके हैं, जल्दी बताएँगे। एंड बेटा जिन बच्चों के ऐप में पोल नहीं आता है, नहीं आता है बेटा, आपके ऐप में पोल आता है जिसमें आप येस और नो को आंसर करके सबमिट कर सकते हो, तो बेटा आप अपना doubtnut app को अपडेट करें, ठीक है। अच्छा कम बच्चों के खुल रहे हैं, ठीक है ठीक है, ऑल राइट। अच्छा बेटा आपके ये बताइए कि जो भी आपके जितने बच्चों के खुल रहे हैं या नहीं खुल रहे हैं, बाकी का तो ठीक है मजे हैं, जिनके नहीं खुल रहे हैं तो बेटा what are the timings for your school, क्या टाइमिंग्स रहते हैं? सुबह के बेटा दो बजे तक, सात बजे तक, या एकदम नाइट शिफ्ट है?
How many of you बेटा, कितने बच्चों के आपके स्कूल के टाइमिंग्स क्या हैं? Please do net let me know. All right, all right, यानी कि अगर खुलेंगे तो क्लासेस सुबह नहीं अटेंड कर पाएँगे बहुत सारे बच्चे। ठीक है बेटा। एंड आप फिर किस टाइम पे doubtnut की क्लासेस चाहते हैं? अभी बहुत सारे बच्चों के स्कूल खुलते हैं, फिर नहीं भी जाते हैं, तो मुझको अब सिंपल सा बता दो कि आप बेटा मैक्सिमम बच्चे किस टाइमिंग पे doubtnut app पे क्लासेस चाहते हैं, doubtnut live classes ज्वाइन करना चाहते हैं? नौ से बारह, नौ से बारह, बारह से तीन, नौ से बारह बेटा, बारह से तीन अटेंड करना चाहते हैं, तीन से छह या फिर छह से नौ। ऑल राइट, तो सुबह और शाम का बढ़िया। चलो बेटा, now let's move on ahead, हम अपना टॉपिक आगे पढ़ते हैं। ठीक है बेटा, लास्ट क्लास में सबको याद है हमने क्या किया था? डू यू रिमेम्बर? हमने बायोगैस प्लांट किया था। बायोगैस को कैसे प्रोड्यूस करते हैं, क्यों करते हैं? चलो बच्चों ठीक है, चलो ओके ओके। अब जल्दी से इसको हम कर लेते हैं। बहुत सारे बच्चों के रिप्लाईज आ गए हैं कि क्या क्या उनको चाहिए, तो maximum what I can see is सुबह वाले भी हैं और शाम वाले भी हैं, तो थोड़ी मुश्किलें बढ़ गई हैं। Let's see, let's see what we can do. Alright, चलो नाउ नाउ बेटा लास्ट क्लास में हमने एक चीज पढ़ी थी कि बायोगैस क्या है, तो जल्दी से इसको रिवाइज करा देते हैं। आज का टॉपिक तो छोटा सा है, bio for, uh, bio control agents पढ़ेंगे, उसमें एग्जांपल्स बताऊँगी बहुत प्यारे प्यारे। तो बेटा यहाँ पे क्या होता है, हमने देखा था कि biogas is nothing but a fuel. ये बेटा एक फ्यूल है जिसको कुकिंग में, बर्निंग के लिए बेटा बहुत सारी चीजों में यूज कर सकते हैं, इनफ्लेमेबल होता है। ठीक है, उसके बाद बेटा क्या पढ़ा था कि नॉर्मली कन्वेंशनली गाँव में बेटा क्या यूज होता है, हैव यू सीन उपले लोग लगा देते हैं। तो बेटा क्या करते हैं, काउ डंग को ड्राई करते हैं, उसके बाद ड्राई कर करके उसको जलाने के लिए एज अ फ्यूल यूज करते हैं, करते हैं कि नहीं? तो बेटा क्या करते हैं, that is a conventional use. But बेटा यहाँ पे क्या देखा गया कि अगर 50 केजी फ्रेश बफेलो डंग है तो केवल 10 केजी ही बेटा बन पा रहा है ड्राई। उसके बाद जब उसको यूज करते हैं तो it is giving about 10% efficiency. बहुत ज्यादा एफिशिएंसी नहीं है, बहुत ज्यादा वो टाइम भी लेता है, एनर्जी कंज्यूम भी करता है जलने में, साथ ही बेटा उतनी एनर्जी वो दे, दे नहीं रहा है, बहुत ज्यादा एनर्जी देर तक लंबे समय तक बेटा जल नहीं रहा है, प्रोड्यूस नहीं कर रहा है। एंड वेरी इंपॉर्टेंट कंसर्न ही बेटा कि वो काफी ज्यादा एयर पॉल्यूशन भी कॉज कर रहा है। जो वहां पे गांव में लोग खाना बना रहे हैं, उन लोगों को यूज कर रहे हैं, तो बेटा क्या होता है वहां पे, आ, उसकी वजह से there is lots and lots of air pollution. ठीक है, तो ठीक है, कुछ बेटा यहाँ पे हमारी ये चीज आपको लर्न होनी चाहिए even for your other exams also कि बेटा Indian Agriculture Research Institute, Khadi and Village Industries Commission, इन दोनों ने बेटा क्या किया, ये दोनों ने डिसाइड किया, कमीशन ने बेटा ऐसा कुछ प्लान आउट किया कि हम कुछ ऐसा ऑल्टरनेटिव बना सके जो बेटा काफी ज्यादा हेल्पफुल होगा। तो बायोगैस का प्रोडक्शन किया और this was much much better. You know why, क्यों बेटर था बेटा? क्योंकि ये काफी ज्यादा अमाउंट में गैस प्रोड्यूस कर रहा है। बेटा इसकी अगर आप एफिशिएंसी देखोगे तो कहाँ उसकी 10% एफिशिएंसी बेटा यहाँ पे 30% दिखाया। उसके बाद हमने क्या देखा कि ये हाई कैलोरिक, हाई कैलोरिफिक वैल्यू है। और बेटा यहाँ पे देखेंगे अगर आप, it is not producing any pollution, any suffocatant, किसी भी टाइप का बेटा पॉल्यूशन टाइप ये कॉज नहीं कर रहा है। और सबसे मजेदार चीज क्या है, ना ही कूड़ा होगा ना ही इकट्ठा होगा, यूज हो रही हैं सारी चीजें, नेचर है, MICROBES को यूज करके भी हम उनको काम ला रहे हैं। तो बेटा biogas is nothing but mixture of gases, carbon dioxide, hydrogen और मीथेन, जिसमें सबसे ज्यादा बेटा मीथेन होता है। और ये कैसे बनाई जाती है? माइक्रोबियल एक्टिविटी से बेटा। और ये होते हैं एनारोबिक MICROBES. और ऐसे MICROBES जो बहुत बहुत ज्यादा एनर्जी रिलीज कर रहे हैं, गैस रिलीज कर रहे हैं, मीथेन गैस रिलीज कर रहे हैं बेटा, उसको मीथेनोजेंस बोलते हैं। तो एनारोबिक कंडीशन में ये ग्रो होते हैं और बेटा मीथेन गैस प्रोड्यूस करते हैं। नाउ प्रोड्यूस कैसे कर रहे हैं? तो we know बेटा काउ डंग में क्या होगा, देयर इज सेल्यूलोजिक मटेरियल, क्योंकि वो तो भाई हर्बीवोर्स का डंग है, तो हर्बीवोर्स तो प्लांट्स खाती हैं, तो बेटा उस पे सेल्यूलोज होगा। तो जब इसका, जब बेटा इन चीजों का ब्रेकडाउन होता है तो लार्ज अमाउंट में ऐसी गैसेस प्रोड्यूस होती हैं। एग्जाम्पल इज मीथेनोबैक्टीरियम। और बेटा इन गैसेस को यूज करके हम बायोगैस प्रोड्यूस कर सकते हैं। ठीक है, चलो नाउ बेटा what is biogas plant? Biogas plant क्या होता है? इट इज अ स्ट्रक्चर जहां पे बनाया जा रहा है बायोगैस, और बेटा एक आउटलेट भी होता है, एक पाइपलाइन भी होता है जिसके थ्रू हम उसको आगे आके जाके घरों में पहुंचा सके। ठीक है, ऑल राइट। तो बेटा क्या होता है, इट इज अ प्लांट जो कंसिस्ट करता है एक कंक्रीट टैंक। तो काफी अच्छा खासा गहरा बेटा एक गड्ढा बना देते हैं कंक्रीट का और इसके अंदर सारा डंग डाल देते हैं और एक स्लरी बनाई जाती है यहीं पे। ठीक है, अब बेटा यहाँ पे स्लरी बनाई जाती है और तो इसको अब क्या हो गया, वहां पे MICROBES भी प्रेजेंट होंगे, तो बेटा वो MICROBES उसको यूज करने लगते हैं। ऑक्सीजन की जरूरत है नहीं तो हमको एयर वेयर ऑक्सीजन के साथ प्रोवाइड करने की जरूरत है नहीं। इसके ऊपर बेटा एक फ्लोटिंग कवर होता है। ये फ्लोटिंग कवर क्यों होता है? क्योंकि बेटा जैसे जैसे गैस प्रोड्यूस होती रहती है ये फ्लोट करता रहता है, ठीक है, ये राइज होता रहता है।
आफ्टर दैट जो भी बेटा गैस प्रोड्यूस होती है उसको आउटलेट के थ्रू हम नियर बाय एरियाज में पहुंचा सकते हैं, ठीक है। Now very very important thing कि जो चीजें बच गई, जो चीजें बेटा बच गया उसको हम एज अ फर्टिलाइजर भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। ये पढ़ा था बेटा हमने। और मैंने आपको एक चीज बताई थी for your board exam, this diagram is very very important बेटा, इसका डायग्राम बनाने को आता है, ठीक है। चलो नाउ बायोगैस प्रोडक्शन का प्रोसेस क्या है, तो बेटा क्या बताया था, ये मैंने बताया था कि एनारोबिक डाइजेशन करता है, यानी कि एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में करता है, और जिसकी वजह से बेटा इसको फर्मेंटेशन भी बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद फैकल्टेटिव एनारोबिक मतलब ऐसी चीजें जो बेटा कंडीशनल है, ऑप्शनल है, यानी बेटा ऐसे ऑर्गेनिज्म जो, ऐसे ऑर्गेनिज्म जो बेटा क्या करते हैं, एनेरोबिक MICROBES, एनेरोबिक MICROBES बेटा, एनेरोबिक का मतलब है नो ऑक्सीजन। तो बेटा अगर फैकल्टेटिव लिखा होगा, फैकल्टेटिव लिखा होगा, इसका मतलब मन मर्जी का मालिक, अपनी मर्जी का मालिक है, यानी अगर ऑक्सीजन नहीं है ये तो इसको चाहिए ही चाहिए, बट इफ ऑक्सीजन थोड़ी बहुत प्रेजेंट होगी तब भी ये कुछ समय तक काम कर सकता है, ठीक है बेटा। उसके बाद देखो क्या बोला, अब ये क्या करने लग जाएंगे, ये बेटा सारी चीजों का ब्रेकडाउन करने लगेंगी। तो पहले क्या होगा, जो भी कॉम्प्लेक्स चीजें हैं बेटा वो सिंपल सिंपल मोनोमर्स में टूट जाएगी। तो बेटा ये ब्रेक डाउन करने लगेंगे, तो जो भी कॉम्प्लेक्स हैं जैसे कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन्स हैं, लिपिड्स हैं, ये बेटा इनका ब्रेक डाउन होने लगेगा। हालांकि लिपिड्स का बेटा कोई मोनोमर नहीं होता, बट इनका ब्रेक डाउन होने लगता है सिंपलर चीजों में, सिंपलर फॉर्म से बेटा इनका ब्रेकडाउन होता है। उसके बाद कुछ सब्सटेंसेस ऐसे रहते हैं जैसे इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स, लिग्निन, ये बेटा डिग्रेड नहीं होते, ये डिग्रेड नहीं होते। आगे देखो क्या लिखता है, in the this the monomers are converted into organic acid. फिर बेटा ये जो सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट हुआ है इसको फाइनली ऑर्गेनिक एसिड्स में कन्वर्ट करते हैं। अब अभी तक बेटा क्या हो रहा था, फैकल्टेटिव एनारोबिक में वो एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में कर रहा था, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में कर रहा था। नाउ बेटा अब उसको पार्शियल एरोबिक कंडीशन चाहिए। बेटा ये लास्ट क्लास में पढ़ाया है, I am only revising, तो क्या होगा, ये चीज बेटा पार्शियल ऑक्सीजन में होगी, पार्शियल प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में होगी, और बेटा किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एसिटिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। सो दिस इज, ये जो ऑर्गेनिक एसिड है बेटा, कौन सा एसिड, एसिटिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। अब इसके ऊपर बेटा मीथेनोजेंस काम करेंगे और बेटा गैस प्रोड्यूस होगी, and this is anaerobic condition, और बेटा जो गैस मिलेगी that is biogas, that is biogas. Alright, तो बेटा क्या हुआ, एसिटिक एसिड ऑक्सीडाइज्ड हुई, उसको मीथेन में कर दिया बाय मीथेनोजेनिक बैक्टीरिया। तो सबसे पहला प्रोसेस क्या था, सबसे पहले बेटा सिंपल फैकल्टेटिव एनारोबिक बैक्टीरिया ने सेलुलोजिक मटेरियल को डाइजेस्ट कर लिया, सिंपल सब्सटेंसेस बन गए, सिंपल सब्सटेंसेस से बेटा एसिटिक एसिड बनाया जो पार्शियल एनारोबिक कंडीशन में हुआ। उसके बाद बेटा क्या हुआ, फाइनल में एसिटिक एसिड को कंप्लीट एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में एनारोबिक मीथोजेनेंस ने बेटा क्या किया, बायोगैस में मीथेन में प्रोड्यूस कर दिया। नाउ इस पूरे पूरे प्रोसेस में बेटा क्योंकि सेलुलोज का डाइजेशन बड़ा ही स्लो है तो इसको rate limiting factor in biogas production बोलते हैं। रेट लिमिटिंग फैक्टर बेटा दिस विल डिसाइड कि कितनी जल्दी या तेजी से हो रहा है, ठीक है। ऑलराइट, चलो now let's move on ahead with our today's topic, that is advantages of biogas. तो बेटा देखो बायोगैस के क्या-क्या एडवांटेज हैं, ये हमने लास्ट क्लास में नहीं पढ़ा था। सिंपल सी चीजें हैं बेटा। Biogas can be easily stored, biogas को हम इजीली स्टोर कर सकते हैं बेटा, इसको लंबे समय तक स्टोर कर सकते हो ताकि ज्यादा से ज्यादा इसको अच्छे से आप यूज कर सको। उसके अलावा काफी ज्यादा काम में आ जाती है, कुछ भी बर्निंग वगैरह बेटा, जहां पे भी फ्यूल का जो जो यूज होता है एनर्जी प्रोड्यूस करने में, कुकिंग में भी बेटा ये यूज होता है, ठीक है। जो बच गया, जो बच गया that is the by product, उससे बेटा फाइनली क्या बना सकते हैं, फर्टिलाइजर्स बना सकते हैं। फाइनली क्या करेंगे बेटा, जो बाय प्रोडक्ट्स बन गए उससे हम फर्टिलाइजर्स बना देंगे। उसके बाद क्या होगा, अल्टीमेटली बेटा ये, ये फीकल पैथोजेंस को भी रिड्यूस करता है। यस बेटा, slurry can use as a manure. Manure क्या होता है, ऐसी, ऐसे, ऐसी चीजें फर्टिलिटी जो इंक्रीज करते हैं जो बेटा नेचुरल चीजों से बना है, तो वो जो बाय प्रोडक्ट ही तो है जो बच गया जिसको हमें यूज नहीं करना है, तो बेटा उसको हमने मैन्योर बना लिया, ठीक है। उसके बाद हम क्या कर सकते हैं, अभी क्या है फीकल मटेरियल को यूज कर रहे हैं, काउ डंग को यूज कर रहे हैं, बफेलो डंग को यूज कर रहे हैं, बट अगर उसको यूज नहीं किया तो इधर उधर पड़ा रहेगा, उससे क्या होगा, उससे बेटा गंदे हार्मफुल पैथोजेंस हो सकते हैं, तो हम उन चीजों को भी बेटा कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है। ये बेटा स्प्रेडिंग ऑफ पैथोजेंस को रोक करके डिजीजेस को भी रोक कर रही हैं, तो एक तो ये पैथोजेंस को कम कर रहा है, दूसरी चीज वो डिजीजेस फैलाएँगे नहीं, कुछ जो खतरनाक वेक्टर होते हैं बेटा वो वेक्टर बनेंगे नहीं, एंड इसकी कैलोरिफिक वैल्यू भी अच्छी खासी होती है। ठीक है बेटा, all right, now let's move on ahead. These are the percentages बेटा, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। <coughs> बेटा you can take a screenshot. Methane कितना होता है? Maximum is methane 50 to 68%। Carbon dioxide होता है बेटा 25 टू 35%। Hydrogen is there 1 to 5%। अच्छा ही है भाई, बहुत ज्यादा हो जाएगा तो मतलब पता नहीं, हाइड्रोजन बॉम्ब बहुत खतरनाक होते हैं। खैर कहाँ पहुँच गए हम, बट ठीक है, hydrogen is 1 to 5%। Then there is some nitrogen, oxygen and hydrogen sulphide. बेटा इतना अमाउंट ऑफ होता है। Hydrogen sulphide which is H2S is very rare, very very rare. ठीक है, चलो ले लिया सबने स्क्रीनशॉट। ऑलराइट बेटा, लेट्स मूव ऑन अहेड। अब क्या करेंगे? पढ़ेंगे, बातें नहीं करेंगे। तो बहुत बच्चे जो डेली डेली आते हैं, सारी क्लासेस को टाइम से पढ़ रहे हैं। नाउ बेटा यू विल नॉट टॉक, और अपनी नोटबुक और पेन लेकर के लिखेंगे। ठीक है, चलो come on let's write microbes as biocontrol agents. अब ये बायो कंट्रोल एजेंट क्या है, जरा कोई बताएगा? बेटा जरा कोई बता दो मुझको, बायो कंट्रोल एजेंट्स क्या होते हैं? Anybody who can tell me what do you mean by biocontrol agent? बताएँ बताएँ। बायो कंट्रोल, कंट्रोल कर रहा है, कौन कर रहा है और क्या कर रहा है, बताएँ बेटा। ऐसे ऐसे ऑर्गेनिक चीजें और, अ, बायोलॉजिकल चीजें, ऐसे ऐसे लिविंग ऑर्गेनिज्म को जब आप यूज करते हो to stop the growth of other, या फिर लेट्स सपोज किसी तरीके से हार्मफुल लिविंग ऑर्गेनिज्म, तो बेटा ऐसी चीजों को हम क्या यूज करते हैं? यस, तो बेटा जो कोई हार्मफुल लिविंग ऑर्गेनिज्म है, जैसे कोई पैथोजन, जैसे कोई पेस्ट, पेस्ट यानी कि जो खराब कर रहा है किसी चीज को, pathogen could be anything, virus, bacteria, whatever whatever whatever, कुछ भी चीजें यूज कर रहे हैं, बट बेटा हम इसको बायोलॉजिकली कंट्रोल कर रहे हैं, इनकी ग्रोथ को कम कर रहे हैं using certain living substances, living चीजों को ही यूज करके या लिविंग चीजों के सब्सटेंसेस को यूज करके, या तो लिविंग ऑर्गेनिज्म को यूज करके या बेटा इनसे पाए जाने वाले कुछ सब्सटेंसेस को यूज करके, इनको जब हम यूज करते हैं ऐसे खतरनाक चीजों को रोकने में, तो बेटा उसको बायो कंट्रोल बोलते हैं।
Have you heard of organic farming? बेटा ऑर्गेनिक फार्मिंग में आपने को पता है क्या होता है? देखो, एक होती है कन्वेंशनल फार्मिंग। लेट्स सपोज यहाँ पे कुछ खेत है और मैं क्या करूंगी कन्वेंशनली, ठीक है मैंने अपनी खेती वेती करी, उगाए उगाए, नेचुरल सी बात है भाई, वहां पे कीड़े वीड़े भी लगेंगे, उन कीड़ों को मारने के लिए मैं पेस्टिसाइड्स मारूंगी, मारूंगी कि नहीं? उनमें से कुछ कीड़े ऐसे होंगे जो अच्छे भी होंगे, जो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ रहे, होगा कि नहीं? यस और नो बेटा। मैंने एक खेत लिया, लेट्स सपोज मैंने यहाँ पे एक खेत में उगाए, यहाँ पे बेटा कुछ गंदे गंदे पेट्स हैं, सम बैड पेस्ट, और बेटा कुछ नॉर्मल नॉर्मल MICROBES हैं, देयर आर सम MICROBES जो मुझको नुकसान नहीं पहुंचा रहे। मैं यहाँ पे अगर किसी तरीके के पेस्टिसाइड्स डालती हूँ, किसी भी तरीके के पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड्स कुछ भी डालती हूँ, तो चांसेस क्या हैं? ये दोनों मरेंगे, ये दोनों मरेंगे। चलो इनको तो मुझको मारना था, इनको क्यों मारा, इनको क्यों किया, वाह, इनकी क्या गलती थी यार, क्या पता ये किसी और चीज में मदद कर रहे हों। बट हो क्या रहा है कि जो चीज मैं यूज कर रही हूं वो बेटा अल्टीमेटली सबको नुकसान पहुंचा रहा है। यस और नो, सबको नुकसान पहुंचा रहा है बेटा। तो अगर मैं कोई पेस्टिसाइड्स यूज करती हूं तो ये बेटा किल तो करेगा, किल तो करेगा pest, but it can also kill, it can also kill other microbe और ऑर्गेनिज्म। कोई बेटा और ऑर्गेनिज्म छोटे छोटे MICROBES को बेटा मार सकता है, हो सकता है जिनकी मुझको जरूरत हो, या हो सकता है जो जरूरत भी नहीं हो, बट जो मुझको हार्म ही नहीं कर रहे मैं उसको क्यों तंग करूंगी यार। दूसरी चीज बेटा, ये अल्टीमेटली पेस्टिसाइड्स हमारे प्लांट्स में जाते हैं, ये प्लांट्स को हर्बीवोर्स खाते हैं, इन हर्बीवोर्स को कार्निवोर्स खाते हैं, और इसी तरीके से हमारी फूड चेन चलती रहती है, इसी तरीके से हमारी फूड चेन चलती रहती है। और बेटा प्लांट्स को ओमनीवोर्स भी तो खाते हैं, ह्यूमंस भी तो खाते हैं, तो चलती रहती है। तो अगर मैंने कुछ केमिकल सब्सटेंसेस बेटा इसमें डालें और अगर वो प्लांट्स में आए तो वो इन सब में भी तो आएंगे। इसको आप बायोमैग्निफिकेशन पढ़ते हो बेटा, इसको हम बायोमैग्निफिकेशन पढ़ते हैं कि नहीं? यस और नो बेटा, यस और नो बेटा। ये सारी चीजें जब हम पढ़ते हैं तो बेटा हम इसको अच्छे से, अच्छे खासे तरीके से खराब कर देते हैं, करते हैं कि नहीं? बट मुझको नहीं करना है तो मैं क्या करूंगी, क्या करूंगी? तो बेटा हम कुछ नेचुरली नेचर में ऐसे प्रेजेंट वाले कुछ बायो कंट्रोल एजेंट्स, कुछ ऐसे बायो कंट्रोल एजेंट्स का इस्तेमाल करेंगे जो बेटा इनको ऊपर मार देगा, जिससे ना ही तो पॉल्यूशन होगा केमिकल सब्सटेंसेस का, ना ही तो बेचारे दूसरे MICROBES मरेंगे, ना ही बेटा कुछ होगा गलत चीजें। ठीक है, दूसरी चीज बेटा देखो क्या बोल रही हूँ, वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। दूसरी चीज क्या बोल रही हूँ, हो सकता है ये पेस्ट लेट्स सपोज 100 है और केवल 20% ही मुझको नुकसान पहुँचा रहे हैं, हार्मफुल हैं। मैंने क्या बोला, एक जगह पे जो पेस्ट हो काफी ज्यादा है, बट मेरे को सिर्फ थोड़े से ही हार्म पहुँचा रहे हैं, मुझको बाकी से इतना हार्म नहीं हो रहा है। मतलब कहने का मतलब है कि अगर केवल केवल इतने से ही है, इसको ज्यादा कर देते हैं और इसको कम कर देते हैं। अगर बेटा केवल 20% ही है तो ये मेरे को एज सच कोई हार्म नहीं पहुँचा रहे। अगर ये 20 सेमेंट थोड़े से हैं तो बेटा मेरे को ये कोई हार्म नहीं पहुँचा रहे, बट अगर ये बहुत ज्यादा ज्यादा है तो डेफिनेटली मुझको ये हार्म पहुँचा रहे होंगे। बट क्या अगर कम होंगे मैं तब भी मार दूँगी? क्या बेटा कम होंगे तो मैं तब भी मार दूँगी क्या? नहीं मारूँगी। क्यों? उसको यूज करके वो सबको मारेगा। हो सकता है कुछ क्वांटिटी मेरे को चाहिए हो, कुछ क्वांटिटी मेरे को चाहिए हो, in the sense, in the sense let's talk about food chain. कोई एक पेस्ट है और इसको कोई एक खाता है, लेट्स से बेटा इसको ग्रास हॉपर खाता है और ग्रास हॉपर को आगे लेट्स सपोज कोई फ्रॉग खाता है, ठीक है, मान लो ये ऐसे खाते हुए चल रहे हैं। इसका अगर मैं पूरा सफाया कर दूँ, जब मैं पेस्टिसाइड छिड़कूँगी तो वो ये थोड़ी बोलेगा थोड़े से छोड़ दो ग्रास हॉपर के लिए, ऐसा थोड़ी होता है। ऐसा थोड़ी बोलूँगी कि भाई सब वो तो सबको मार देगा, जहाँ पे छिड़केगा बेटा सबको मार डालेगा। वो ये थोड़ी बोलेगा कि भाई थोड़े से ग्रास हॉपर के लिए छोड़ लो भाई, वो भूखा है उसको खाने दो, बट बेटा वो मार देगा, तो ये बेचारा भूखा रह जाएगा कि नहीं? ये भूखा रह जाएगा कि नहीं? ये मर जाएँगे, ये मर जाएँगे भूखे तो बेटा ये भी ऐसे ही मर जाएँगे। So it also disturbs, it also disturbs the food chain. Yes और नो? यस और नो बेटा, ये ऑलरेडी हमारी फूड चेन को भी डिस्टर्ब करते हैं।
ऑलराइट, समझ आया? तो अभी क्या होगा, इसीलिए बेटा हम कुछ ऐसे एजेंट्स को यूज करते हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग के अंदर जो हमारे बायो कंट्रोल एजेंट्स होते हैं, हम उनको मारेंगे। देखो कौन कौन से बेटा, you can take a screenshot, screenshot ले लेंगे और फिर इसको समझ लेंगे जो मैं आपको बोल रही हूँ, ठीक है। देखो पहला है बेटा बायो हर्बिसाइड। हाँ, बायो हर्बिसाइड बेटा वो होते हैं जो वीड्स को मारते हैं। हर्ब्स, हर्ब्स का मतलब प्लांट्स, और बेटा, अ, उसको मारने वाले हर्बिसाइड। तो अब प्लांट्स को क्यों मारेंगे? ऐसे प्लांट्स को मारेंगे ना जो फालतू में ग्रो कर रहे हैं, बेइंतहा ग्रो कर रहे हैं, अपनी मर्जी से ग्रो कर रहे हैं, जो नहीं करने हैं, तो बेटा उनको वीड्स बोलते हैं। तो वीड्स को मारने वाले बायो हर्बिसाइड्स हो गए, ठीक है। अब बायो हर्बिसाइड है, लिविंग ऑर्गेनिज्म से करना है, तो बेटा देखो सबसे पहले जो डेवलप हुआ था दैट वाज इन 1961, और ये बेटा था from a micro myco herbicide which was obtained from a fungus Phytophthora. Phytophthora बेटा, please write it down, please write it down. Phytophthora बेटा सबसे पहला उसमें से निकाला जाने वाला सबसे पहला वाला हर्बिसाइड था, हर्बिसाइड था जो कि वीड्स को मारता था। तो यहाँ पे क्या कर रहे हैं, ये बेटा एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है, ये फंगस जाके उन्हीं को मारेगा, ये उस पे लग जाएगा और उस वीड को खत्म कर देगा। ये बाकी इंसेक्ट्स को नहीं मारेगा जिसकी लाइफ साइकिल बिगड़ सकती है, ये प्लांट्स को टॉक्सिक सब्सटेंसेस नहीं डालेगा, ये बेटा बायोमैग्निफिकेशन नहीं करेगा, ये ऐसी चीजें बिल्कुल बिल्कुल नहीं करेगा। ये बेटा क्या करेगा, सिर्फ और सिर्फ उन चीजों को हटाएगा, उतना हटाएगा जितना जरूरी है, ठीक है बेटा। तो ये किसको कंट्रोल करता है, कौन से वाले को बेटा, ग्रोथ ऑफ मिल्क वीड। तो मिल्क वीड जो ग्रो करते हैं वाइन्स इन साइट, साइट्रस बेटा जो ऑर्चर्ड्स होते हैं वहां पे मिल्क वीड्स को ये खत्म करते हैं। सबसे पहला था बेटा ये, this is not given in NCERT, you can write it down. आगे देखेंगे बेटा, उसके बाद एक और यूज होता है फंगस ट्राइकोडर्मा। फंगस ट्राइकोडर्मा के बारे में बेटा आपने थोड़ा थोड़ा पहले भी पढ़ा है। वीड का मतलब बेटा होता है ऐसे प्लांट्स, अनवांटेड प्लांट्स जो ग्रो कर रहे हैं। लेट्स सपोज कहीं पे बहुत ज्यादा कोई बेटा अगर दिल्ली विल्ली रहता है, अ, नोएडा साइड रहता है, तो उन्होंने देखा होगा यमुना वाटर की साइड जब जाते हैं तो बहुत सारे green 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 plants होते हैं। या आप कहीं पे भी गए हो रिवर बॉडीज में तो वहां पे ऐसे प्लांट्स होंगे जो बहुत ज्यादा बढ़ते हुए ग्रो होते जा रहे हैं। बेटा that are the unwanted plants, वो हमें नहीं चाहिए होते हैं, वो वहां के न्यूट्रिएंट्स होने की वजह से बेइंतहा बढ़ जाते हैं, यूट्रोफिकेशन हो रही है। बेटा इसकी वजह से क्या होता है, बाकी प्लांट को रिसोर्सेज नहीं मिलते, वहां का खाना, वहां का न्यूट्रिएंट, वहां की ऑक्सीजन, सब कुछ सब कुछ ले लोगे तो बाकी प्लांट्स के संग क्या होगा, जो वहीं रहते हैं, तुम तो हर जगह फैल रहे हो भाई, तो बेटा वो रिटार्ड कर देते हैं बाकी लोगों को, ठीक है। चलो उसके बाद फंगस ट्राइकोडर्मा, बेटा ये रहते हैं नॉर्मली रूट सिस्टम्स के पास, तो जहां जहां पे भी रूट्स होते हैं वहां पे ये फंगस ट्राइकोडर्मा पाया जाता है और ये भी लगाया जाता है टू प्रोटेक्ट फ्रॉम पैथोजन, ठीक है। हमको क्या करना है, सारे एग्जाम्पल्स लर्न करने हैं बेटा, बस इतने एग्जाम्पल्स हैं, ये और ये, खत्म खत्म क्लास, ठीक है। तो बेटा ये एग्जाम्पल्स हमको सारे लर्न करने हैं। उसके बाद देखेंगे लेडी बर्ड और ड्रैगन फ्लाई। बेटा ड्रैगन फ्लाई पे तुम्हारा सीबीएसई में क्वेश्चन आया था, ठीक है। ड्रैगन फ्लाइज बेटा क्या होते हैं, ये इसकी दो लाइफ स्टेजेस है, ये छोटे होते हैं और ये बड़े भी होते हैं। जब ये छोटे होते हैं, ये जब छोटे छोटे इंसेक्ट के कीड़ों को खा जाते हैं, और जब ये बड़े बड़े होते हैं तो पूरे पूरे मैच्योर कीड़ों को खा जाते हैं। तो इस हिसाब से बेटा ये मॉस्किटोज को खत्म कर देते हैं। क्या बोला मैंने, कहीं पे मॉस्किटो ज्यादा हो गए, अभी मॉस्किटो क्या कर सकते हैं बेटा, ये वेक्टर होते हैं ना कितने सारे डिजीजेस के, तो ये डिजीजेस फैला सकते हैं, मलेरिया फैला सकते हैं, डेंगू फैला सकते हैं, चिकनगुनिया फैला सकते हैं, है ना, यस और नो। अब बेटा क्या होगा, अगर मैं वहां पे ड्रैगन फ्लाइज डाल दूंगी तो वो इनको खा देगा। बेटा ड्रैगन फ्लाई की लाइफ साइकिल में दो स्टेजेस आती हैं, जब ये छोटे होते हैं तो ये इसके लार्वा को खाते हैं, और जब बेटा ये बड़े हो जाते हैं तो ये बड़े मॉस्किटो को खाते हैं, ठीक है। तो ये हर तरीके से उनको खत्म कर रहे हैं। ऑलराइट, चलो नाउ बेटा अब क्या है दूसरा is lady birds. Lady bird देखिए ना, रेड और ब्लैक कलर की बेटा ऐसे लेडी बर्ड चलती रहती है। तो बेटा लेडी बर्ड एफिड्स को मारती है। एफिड्स अगर आप देखोगे लीफ में ग्रीन कलर के छोटे छोटे कीड़े होते हैं और लेडी बर्ड्स उनको खा जाती है, ठीक है। नेक्स्ट बेटा, नेक्स्ट है तुम्हारा कॉकनील इंसेक्ट। ये बेटा कैक्टस प्लांट में जो ग्रोथ होने वाली चीजें हैं, ओ सॉरी, प्लांट में जो ओवर ग्रोथ हो रही है कैक्टाई की, उसको कैक्टस बोल दिया, उसको बेटा यहाँ पे खत्म कर रहा है, जो ओवर ग्रोथ कैक्टाई को खत्म करता है, ठीक है बेटा। तो ये आपको अच्छे से पढ़ना है, ये इंसेक्ट बेटा आपको अच्छे से लर्न करने हैं। तो इस स्लाइड में आपको क्या क्या करना है, you need to learn all the examples. आपको एग्जाम में क्या आएगा, what are BIOCONTROL AGENTS, और आपको कुछ एग्जाम्पल्स लिखने होंगे कि किस किस प्लांट में क्या क्या ये करता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट बेटा, नेक्स्ट, बस ये रह गए। उसके बाद अगली क्लास में बेटा बायो फर्टिलाइजर्स पढ़ेंगे। So next is the baculovirus. What does this baculovirus do बेटा? ये पैथोजेनिक वायरसेस हैं। देखो जरा इनको कितने चालाक हैं यार। Pathogenic viruses, so these are basically virus बेटा जो इन्फेक्ट करेंगे, किल करेंगे मैनी इंसेक्ट और पेस्ट, यानी कि बहुत सारे ऐसे इंसेक्ट जो कि पेस्ट की तरह प्लांट में चिपके हुए हैं। और भी बहुत सारे ऑर्थोपोडा, ऑर्थोपोडा के अंदर बहुत सारे इंसेक्ट आ गए, तो इकट्ठा भी लिख देंगे। मैनी इंसेक्ट के पेस्ट बेटा जो पेस्ट की तरह चिपके रहते हैं प्लांट्स में, ये जो वायरसेस हैं उनको बीमार कर देते हैं, उनको खराब कर देंगे। तो बेटा इस तरीके से ये उनको अटैक करते हैं। तो these are pathogenic to the insects. तो बैक्यूलोवायरस होगा बेटा, एग्जाम्पल याद रख लेंगे, न्यूक्लियो पॉलीहेड्रोवायरस, न्यूक्लियो पॉलीहेड्रोवायरस, ठीक है। चलो उसके बाद दीज आर नोन टू कौन कौन से बेटा, कौन कौन से पेस्ट को कंट्रोल करती है, कौन कौन से आपके ये इंसेक्ट्स को कंट्रोल करती है, potato beetles, aphids and the corn borers. Corn borers के बारे में हम आगे भी पढ़ेंगे, बायोटेक जब पढ़ेंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट बेटा आता है माइक्रोबियल बायो कंट्रोल एजेंट्स। छोटे छोटे अभी देखो यहाँ पे कौन कौन से होते हैं, very small small bio micro control agents. अभी तक हम पढ़ रहे थे, ठीक है, वायरसेस पढ़े, दैट इज आल्सो स्मॉल, हमने इंसेक्ट्स पढ़े, हमने, अ, फंजाई पढ़ा। अभी बेटा और माइक्रोब ऐसे होते हैं। नाउ बटरफ्लाई कैटरपिलर बहुत ज्यादा प्लांट्स को खराब कर रहे हैं, उसको बेटा खा रहे हैं, खा रहे हैं कि नहीं, तो अभी क्या होगा, बैक्टीरिया का एग्जाम्पल है बैसिलस थ्यूरिनजेनेसिस बेटा, इसको बीटी भी बोलते हैं, इसको बीटी भी बोलते हैं बेटा। हम ये, ये भी आगे पढ़ेंगे जब हम बायोटेक में पढ़ेंगे, बीटी कॉटन के बारे में पढ़ोगे। तो बैसिलस थ्यूरिनजेनेसिस बेटा दिस इज अ बैक्टीरिया। क्या होता है, किसी प्लांट में अगर बहुत ज्यादा कैटरफ्लाई, ओ सॉरी, बटरफ्लाई के कैटरपिलर हो गए तो क्या करेंगे, ये जो बैसिलस थ्यूरिनजेनेसिस है ना, इस पर्टिकुलर बैक्टीरिया के, अ, वो ले लेंगे बेटा, स्पोर्स ले लेंगे, ठीक है बेटा, स्पोर्स ले लेंगे और इन स्पोर को बेटा पहले ड्राई करेंगे, फिर इसको वाटर में मिक्स करेंगे और फिर स्प्रे कर देंगे, ठीक है। ओके बेटा, समझ आ रहा है सबको? तो मैंने क्या बोला, this name is not, uh, not मुश्किल बेटा, बैसिलस थ्यूरिनजेनेसिस इतनी बार पढ़ लोगे कि मुश्किल लगेगा ही नहीं।
बैसिलस पता है, रॉड शेप बैक्टीरिया होता है, थ्योरिन जेनेसिस, थ्योरिन जेनेसिस, दैट्स इट। ठीक है, तो बेटा क्या होगा, जिस प्लांट के लीफ में ये आपकी बटरफ्लाई के कैटरपिलर लग गए हैं, तो बेटा ये क्या करते हैं, यहाँ पे इनके स्पोर्स छिड़क दो। इस पर्टिकुलर इस पर्टिकुलर बैक्टीरिया के स्पोर्स को पानी में मिक्स करके ऐसे ऐसे छिड़क दो, तो बेटा ये क्या करते हैं, ये इनकॉर्पोरेट हो जाएँगे इनके अंदर और इनकी बॉडी में ये ऐसा टॉक्सिन प्रोड्यूस करते हैं, ये बेटा ऐसा टॉक्सिन प्रोड्यूस करते हैं जो इन इंसेक्ट्स के गट में, यानी बेटा इनके इंटेस्टाइन में जाके वहाँ पे परफोरेशंस कर देता है और उनको मार देता है। तो बेटा वो लगेंगे ही नहीं, लगेंगे ही नहीं। तो क्या करेगा ये बेटा, ऐसे टॉक्सिन्स प्रोड्यूस करता है, वो टॉक्सिन उन आ, ये बटरफ्लाई के कैटरपिलर में जाएगा और बेटा उनको मार देगा। कैसे? उनके गट के इंटेस्टाइन में, गट और इंटेस्टाइन वहाँ पे जाकर के परफोरेशंस क्रिएट कर देगा और मार देगा। यही चीज बेटा हम बायोटेक में भी पढ़ेंगे कि बिना MICROBES को सीधा स्पोर सीधा बेटा डाले हुए हम क्या करेंगे, उसमें से ऐसा जीन निकाल देंगे जो बेटा प्लांट में ही इनकॉर्पोरेट कर देंगे, प्लांट में ही इनकॉर्पोरेट कर देंगे और, और उस प्लांट को खाने वाले ऑर्गेनिज्म मर जाएँगे। तो बेटा ये हम पढ़ेंगे। सो ये कौन से प्लांट्स हैं, सच एज ब्रासिकास एंड आपका फ्रूट ट्रीज, वहाँ पे हम कॉटन में पढ़ेंगे बेटा, बीटी कॉटन को कॉर्न बोरर्स वगैरह सब पढ़ेंगे, ठीक है। सो विद दिस बेटा हमने ये सारा का सारा कंप्लीट कर लिया। अब बेटा क्या करेंगे, आपकी स्क्रीन पे दो क्वेश्चंस आएँगे एंड आपको उसको आंसर करना है। The first question is on the screen. Which of the following bacteria or bacteria is present in the rumen of cattle? बेटा कैटल के र्यूमन में कौन सा बैक्टीरिया प्रेजेंट होता है? र्यूमन जहाँ पे बेटा सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करने के लिए होता है, हम में नहीं होता ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, अगला क्वेश्चन बोल रहा है the process of biogas production is what? Biogas production वाले प्रोसेस क्या प्रोसेस होता है? जरा जरा आंसर दो।
ठीक है, चलो सबको आता है यार, सारे बच्चे बढ़िया हैं एकदम। अगला question, biogas is produced by what? अरे इन क्वेश्चन से हो क्या रहा है, इन क्वेश्चन से अगर तुमको नहीं भी आ रहा है ना तो बेटा इतनी बार पढ़ पढ़ के पढ़ पढ़ के तुम्हारे दिमाग में नहीं घुसे तो मेरा नाम बदल दो यार। ठीक है बेटा, ऑल राइट, चलो क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। सबसे लास्ट वाला क्वेश्चन, चलो पहले वाले देख लेते हैं। सबसे पहले वाला क्वेश्चन बेटा था कि which of the following bacteria is present in the lumen of cattle. Methanobacterium बताया था ना, मीथेन को रिलीज करते हैं। उसके बाद बेटा प्रोसेस उसको क्या बोलते हैं, biogas is a process of anaerobic process, और सीवेज में एनारोबिक एरोबिक दोनों होती है। उसके बाद बेटा बायोगैस कैसे प्रोड्यूस होता है? Yes, with the help of methanogenic bacteria और एनारोबिक ब्रेकडाउन। तो बेटा B and C, option D is the right answer. चलो विद दिस खत्म करते हैं क्लास। सबके आंसर सही हैं, सबको समझ आ रहा है। आई एम वेरी हैप्पी। ऐसे ही पढ़ते रहिए और बेटा यूँ ही आते रहिए। कल पढ़ेंगे, आगे पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही, बाय बाय।